गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 26 अक्टूबर 2020 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पे जो भी लोग नए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना है कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम कोई सुझाव देना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, जाकर के टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का सबसे बड़ा बेनिफिट है कि न्यूज़ को इस तरह से मैं हाईलाइट करके प्रोवाइड कर देता हूँ, तो जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट होता है उसको मैं हाईलाइट करके वहाँ पे पीडीएफ डाल देता हूँ। अगर आप सबसे पहले न्यूज़ को पढ़ लोगे, एटलीस्ट हमारे हाईलाइटेड न्यूज़ को पढ़ लोगे और उसके बाद अगर डिस्कशन सुनोगे तो आपको अधिक बेनिफिट होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको पहला जो कमेंट होगा वहाँ पे मिल जाएगा। डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। दिल्ली में प्रदूषित हवा से आंखों में जलन, सांसों में दिक्कत। दिल्ली में अक्टूबर से लेकर के फरवरी तक लगातार एयर पोल्यूशन बना हुआ रहता है। लगातार हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं दिल्ली एयर पोल्यूशन को लेकर के। एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ही ख़राब कंडीशन में है। देखो तीन सौ बिरानवे है, थ्री सेवेंटी नाइन है, थ्री सिक्सटी है, थ्री फिफ्टी है, थ्री फोर्टी नाइन है, थ्री हंड्रेड सेवेंटीन है। काफ़ी एयर पोल्यूशन ख़राब कंडीशन में है। नॉर्मली अगर हंड्रेड तक एयर क्वालिटी इंडेक्स होता तो अच्छा होता। तो यहाँ पे हम एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ सफ़र इंडिया जो air quality index major city का प्रोवाइड करता है, दिल्ली का, मुंबई का, इन सिटी का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो सफ़र इंडिया सरकार ने एक अभियान लॉन्च किया था, इसी के द्वारा एयर क्वालिटी इंडेक्स जारी किया जाता है। तो हम तीनों ही चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। देखो कुछ दिन पहले मैंने एक जेपीजी फाइल डाला था, एक पिक्चर मैंने टेलीग्राम चैनल पे डाला था, पता नहीं आप लोगों ने देखा या नहीं, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। देखो एयर क्वालिटी इंडेक्स का जो मेजर कंपोनेंट, सबसे पहले हम उसके बारे में देखते हैं। एक तो पी एम टेन है, एक पी एम टू पॉइंट फाइव है, एक नाइट्रस ऑक्साइड है, एक ओजोन है, एक कार्बन मोनोऑक्साइड है, एक सल्फर डाइऑक्साइड है, एक अमोनिया है और एक लेड भी होता है। आठ मेजर कंपोनेंट होते हैं। लेकिन सबसे खास बात जहां यूपीएससी आपको फंसा सकता है या यूपीएससी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखोगे तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में आपको ट्रैप कर सकता है, वो यह है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स में कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता। Carbon dioxide is not a part of air quality index. अब देखो किसी भी अगर सिटी का एयर क्वालिटी इंडेक्स जीरो से पचास के बीच में रहे तो गुड है, पचास से इक्यावन से हंड्रेड के बीच में रहे तो सेटिस्फैक्ट्री है, 101 से 200 के बीच में रहे तो वो मॉडरेट पॉल्यूटेड कहा जाता है। 200 से 300 के बीच में रहे तो उसको पुअर कहा जाता है। दो, तीन सौ एक से लेकर के 400 के बीच में रहे तो आपको वेरी पुअर हो गया, और 401 से लेकर के 500 के बीच में रहे तो सीवियर कंडीशन होता है। ब्रिटेन जैसे देशों में जब 200 क्रॉस करता है एयर क्वालिटी इंडेक्स तो वहाँ पे आपातकाल लगा दिया जाता है, राइट। ब्रिटेन विश्व का पहला ऐसा देश था जिसको राष्ट्रीय आपातकाल वहाँ पे लगा था। क्यों? क्योंकि एयर क्वालिटी इंडेक्स का कम वहाँ पे ख़राब हो गया था। एयर क्वालिटी इंडेक्स ख़राब होने के कारण वहाँ पे आपातकाल लगा था। बहरहाल इंडिया का जो एयर क्वालिटी है इंडेक्स है, दिल्ली का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वेरी पुअर के कंडीशन में 300 से अधिक है, बहुत ही ख़राब कंडीशन में है, वेरी पुअर कंडीशन में है। और अभी दीपावली आने वाला है, दीपावली में दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 को क्रॉस कर जाता है, और दीपावली की रात को या दीपावली के दूसरे दिन लगभग 2000 के आसपास भी वहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स देखा जाता है। तो बहुत ही ख़राब कंडीशन है दिल्ली के एयर क्वालिटी इंडेक्स का, दिल्ली के पॉल्यूशन का, दिल्ली के वायु प्रदूषण का काफ़ी ख़राब स्थिति है। अब देखो CPCB, central pollution control board, basic information मैं डिस्कस करता हूँ। अगर सीपीसीबी के बारे में एक लेक्चर लेना होगा तो मैं एक अलग से लेक्चर ले लूँगा जहाँ पे डिटेल से एनालिसिस कर दूंगा, लेकिन यहाँ पे मैं बेसिक डिस्कस करता हूँ आपके साथ, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास होना ही होना चाहिए। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक सांविधिक संस्था है, वैसी संस्था जिसका निर्माण संसद के किसी एक्ट के द्वारा किया जाए उसे सांविधिक संस्था, स्टैट्यूटरी बॉडी या लीगल बॉडी कहा जाता है। और वैसी संस्था जिसका निर्माण भारत के संविधान के किसी आर्टिकल के तहत किया जाए उसे संवैधानिक संस्था कहा जाता है, जैसे निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था हुआ और सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड एक संवैधानिक संस्था हुआ क्योंकि इसका निर्माण संसद के एक एक्ट के माध्यम से किया गया, राइट। तो किस एक्ट के माध्यम से किया गया ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि वायु प्रदूषण अधिनियम 1981 के तहत इसका निर्माण किया गया, बिल्कुल नहीं। इसका निर्माण किया गया जल प्रदूषण अधिनियम 1974 के माध्यम से। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की स्थापना सितंबर 1974 में किया गया। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। जल एवं वायु प्रदूषण के नियंत्रण, निवारण और वायु गुणवत्ता में सुधार से संबंधित किसी भी मामले में केंद्र सरकार को सलाह देने का काम करता है। जल एवं वायु प्रदूषण से संबंधित तकनीकी आंकड़े एकत्रित करता है, संग्रहित करता है और प्रकाशित करता है। जल एवं वायु प्रदूषण के प्रभावी निवारण, नियंत्रण और इसके कमी हेतु उपाय करना, ये सारा का सारा काम है किसका? Central pollution control board.
अब देखो सफ़र इंडिया क्या है, यहाँ पे इस न्यूज़ में सफ़र इंडिया का जिक्र है तो इसलिए सफ़र इंडिया के बारे में भी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले full form, system for air quality and weather forecasting research. SAFAR का फुल फॉर्म है system for air quality and weather forecasting research. इसी के द्वारा एयर क्वालिटी इंडेक्स मेजर किया जाता है, राइट। अब देखो जो है इसकी स्थापना जो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा किया गया, right. Ministry of earth science के द्वारा किया गया है। इसका मेजर काम है कि जो मेजर मेट्रोपॉलिटन सिटी है, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया, तो वहाँ के एयर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर करना, वहाँ की वायु की गुणवत्ता क्या है इसको जांचना, ये काम है बेसिकली सफ़र इंडिया का, जो air quality index major city में मेजर करने का काम करती है, ठीक है। और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा इसकी स्थापना किया गया। तो देखो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इतना इन्फॉर्मेशन आपको जरूर होना चाहिए कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की जो स्थापना किस एक्ट के द्वारा किया गया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो नई दिल्ली में, सांविधिक संस्था है, ये सारे के सारे क्लियर होना चाहिए। डिटेल एनालिसिस के लिए एक अलग से मैं वीडियो बना दूंगा, जो मेजर इंपॉर्टेंट संस्था है भारत का, जिस पे डेली पेपर में चर्चा होती है, उस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जहां मैं डिटेल से एनालिसिस कर दूंगा। लेकिन बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास होना ही होना चाहिए। एक बार इसको भी पढ़ सकते हैं। देखो इसके तहत अगले पाँच वर्ष में कौशल विकास मंत्रालय के तहत अगले पाँच वर्ष में पंद्रह करोड़ छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा से जोड़ने की तैयारी सरकार कर रही है। आपको याद होगा कि नई शिक्षा नीति के तहत भी हमने डिस्कस किया था और वहाँ पे क्या प्रोविज़न किया गया था कि वोकेशनल ट्रेनिंग को क्लास सिक्स से ही शुरू किया जाए, क्लास सिक्स के बच्चों को ही बताया जाए कि वोकेशनल ट्रेनिंग जो होता है, जैसे कि मान लो वायर कैसे यूज होता है, आ, उसके बाद कह सकते हो प्लम्बरिंग कैसे होता है, अन्य छोटी छोटी चीज़ें जो है क्लास सिक्स से बच्चों को सिखाना शुरू किया जाएगा। तो ये निश्चित तौर पे एक अच्छा कदम है और इसी के तहत हम देख रहे हैं कि व्यावसायिक शिक्षा के लिए जो है पंद्रह करोड़ बच्चों को जो है जागरूक किया जाएगा, पंद्रह करोड़ बच्चों को जो है शिक्षित करने का काम किया जाएगा। राष्ट्रीय शैक्षिक शैक्षिक अनुसंधान और परिषद इसके लिए राष्ट्रीय स्तर पर एक कौशल योग्यता फ्रेमवर्क तैयारी करने की शुरू कर दिया, राइट। बेसिक इन्फॉर्मेशन है, एक बार देख सकते हैं।
देखो यहाँ पे जो है होसबोले बोले समान नागरिक संहिता पे सार्वजनिक बहस होनी चाहिए। होसबोले कौन है? एक आरएसएस के संगठन के एक व्यक्ति हैं, अधिक इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जो है समान नागरिक संहिता अधिक इम्पोर्टेंट है। कई बार हमने डिस्कस किया है, एडिटोरियल भी इस पे आया है कि uniform civil code, uniform UCB कहा जाता है, यूनिफॉर्म सिविल सॉरी यूसीसी कहा जाता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या भारत में होना चाहिए? तो एज ए यूपीएससी एस्पायरेंट आपको ज्ञात होना चाहिए कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है। दूसरा है कि आपको यह भी ज्ञात होना चाहिए कि क्या इसका पॉजिटिव पॉइंट है, क्या निगेटिव पॉइंट है, क्यों ये पूरे भारत में लागू होना चाहिए और क्यों ये पूरे भारत में नहीं लागू होना चाहिए। तो आपको मूल निरपेक्ष होकर सोचना पड़ेगा, राइट। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ जानकारी, इस पर मैं डिटेल्स एनालिसिस नहीं करूँगा, लेकिन भारत के संविधान के भाग फोर, भाग चार के आर्टिकल 44 के तहत यूनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा है। क्या होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब होता है समान नागरिक संहिता, यानी हर एक नागरिक के लिए सेम संहिता हो, सेम कानून हो, उसको कहा जाता है यूनिफॉर्म सिविल कोड। इसका व्यवहारिक अर्थ है कि भारत के सभी धर्मों के नागरिकों के लिए समान धर्मनिरपेक्ष कानून हो, ऐसा धर्मनिरपेक्ष कानून हो जो सभी व्यक्तियों के लिए लागू हो, जो सभी समुदाय के लिए लागू हो, सबके लिए सेम कानून हो, उसी को कहा गया धर्मनिरपेक्ष यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी। अब देखो डिफरेंस क्या है। डिफरेंस ये है कि उत्तराधिकार, विवाह, तलाक, बच्चों के संरक्षण को लेकर के अलग-अलग धर्मों के अलग-अलग कानून है। यानी जो ट्रिपल तलाक कानून है जो महिलाओं के लिए लाया गया, इस तरह का कानून पुरुष के लिए नहीं है, सॉरी इस तरह का कानून हिंदू महिलाओं के लिए नहीं है, सिर्फ मुस्लिम महिलाओं के लिए लाया गया। तो मुसलमानों में उत्तराधिकार का, विवाह का, तलाक का, बच्चों के संरक्षण का अलग कानून है, हिंदुओं में अलग कानून है, सिख में अलग कानून है, जैन में अलग कानून है, पारसी में अलग कानून है। ये कानून सभी के लिए सेम होना चाहिए, यही यूसीसी की मांग है, यूनिफॉर्म सिविल कोड की मांग होती है। अब देखो समान नागरिक संहिता ना तो किसी धर्म पे आक्रमण है, ना किसी आ, किसी का नुकसान है। ऐसा कहा जाता है कि ना तो ना तो किसी धर्म पे आक्रमण है, ना किसी धर्म पे नुकसान है, बल्कि कानून की नज़र में सब सेम होना चाहिए, इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड की लगातार मांग की जा रही है। तो बेसिक हमने डिस्कस किया कि आखिर यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है, सबके लिए सेम कानून होना चाहिए। आर्टिकल 44 में जिक्र है, आर्टिकल 44 राज्य के नीतिक निर्देशक तत्व में आते हैं, इसलिए ये राज्यों के मर्जी पे छोड़ दिया गया था। जब संविधान बन रहा था तो यूसीसी की मांग संविधान बनने के समय में भी किया गया था, लेकिन संविधान निर्माताओं ने सोचा कि आने वाले समय या आने वाले जनरेशन जो है अपने समय की आवश्यकताओं के अनुरूप।
अनुसार आर्टिकल 44 का उपयोग करेगा, इसलिए इसे जो है राज्य के नीतिक निर्देशक तत्व में डाला गया। बाद में कभी हम इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट की डिस्कस करेंगे कि क्यों होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, लेकिन ये जानकारी आपको होना चाहिए। और हमने पहले भी डिस्कस किया है, ये सब एडिटोरियल आया है इस पर ऑलरेडी Dainik Jagran news analysis में हमने उस पर डिस्कस किया है। लद्दाख आंतरिक सुरक्षा सुधारों पे चर्चा करेंगे सैन्य कमांडर, अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक इंपॉर्टेंट थोड़ा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं। देखो, हमारे देश के जो है थल सेना प्रमुख हैं जनरल एम एम नरवाने। 1950 से एक परंपरा शुरू हुई है और उस परंपरा के तहत भारत के जो सेना प्रमुख हैं इसको नेपाली सेना के जनरल की मानक उपाधि से सम्मानित किया जाता है और साथ ही साथ नेपाली सेना के जो प्रमुख हैं उसे भारत की सेना के जनरल की मानक उपाधि दी जाती है। तो इसी परंपरा के अनुपालन के लिए हमारे देश के सेना प्रमुख नेपाल जाने वाले हैं और नेपाल में उसे नेपाली सेना के जनरल की मानक उपाधि दी जाएगी और इसी तरह से नेपाली सेना के प्रमुख को भारत में ये उपाधि दिया जाता है। देखो, आठ राज्यों में अल्पसंख्यक हैं हिंदू, अधिसूचना की वैधता को दी चुनौती। आठ नहीं, इनफैक्ट ये नौ राज्य हैं। जम्मू कश्मीर और लद्दाख अलग होने के बाद ये टोटल नौ राज्य हो गए। तो नौ राज्य में जो है हिंदू अल्पसंख्यक हैं। अब देखो मैटर कहाँ चला गया, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ शुरुआत मैटर से कहाँ से होता है। एक केस का नाम याद रख लेना, जब भी इस तरह का कभी चर्चा हो तो एक केस का नाम याद रख लेना, और इस केस का नाम है T M A Pai foundation है वर्सेस कर्नाटका राज्यवाद। 2002 में सुप्रीम कोर्ट की 11 सदस्य की संवैधानिक पीठ ने कहा था कि भाषा और धार्मिक आधार पे अल्पसंख्यक राज्यवार होना चाहिए। ठीक है, यानी अल्पसंख्यक किसी राज्य में होगा तो उसका दो मापदंड है, एक तो भाषा के आधार पे अल्पसंख्यक हो सकता है, दूसरा धर्म के आधार पे अल्पसंख्यक हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट में जो है जो दो इशू गया वो क्या गया, पहला इशू गया है सुप्रीम कोर्ट में कि अल्पसंख्यक की पहचान धार्मिक आधार पर राज्यवार होना चाहिए। क्या मतलब है इसका? जैसे हिंदू भारत में किसी भी राज्य में अल्पसंख्यक नहीं है, पंजाब देख लो, पंजाब में हिंदू जो है अल्पसंख्यक की कंडीशन में है और सिख जो है पंजाब में बहुसंख्यक की कंडीशन में है। बावजूद इसके पंजाब में भी सिख को अल्पसंख्यक माना जाता है और हिंदू को बहुसंख्यक माना जाता है। नागालैंड देख लो, नागालैंड में ईसाई जो है अल्पसंख्यक की सॉरी ईसाई बहुसंख्यक की कंडीशन में है, सबसे अधिक ईसाई है नागालैंड में, और वहाँ पे हिंदू अल्पसंख्यक की कंडीशन में बहुत कम है।
बावजूद इसके नागालैंड में भी ईसाई को अल्पसंख्यक माना जाता है। लक्षद्वीप देख लो, लक्षद्वीप में जो है मुस्लिम सबसे अधिक बहुसंख्यक की कंडीशन में 90% मुस्लिम है, बावजूद इसको मुस्लिम को वहाँ पे अल्पसंख्यक माना जाता है, हिंदू को बहुसंख्यक माना जाता है। तो अल्पसंख्यक की पहचान जो है, जो केस सुप्रीम कोर्ट में गया है उसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट आप डिसाइड कीजिए कि अल्पसंख्यक की पहचान एक तो धार्मिक आधार पर होना चाहिए और दूसरा राज्यवार होना चाहिए। क्या है इसका मतलब? मतलब राज्यों के अनुसार अल्पसंख्यक की पहचान कीजिए। पंजाब में अगर मान लो सिख अधिक संख्या में है तो सिख को वहाँ पे बहुसंख्यक बनाइए, और वहाँ पे हिंदू अगर कम है तो हिंदू को अल्पसंख्यक बनाइए, वहाँ पे मुस्लिम कम है तो मुस्लिम को अल्पसंख्यक बनाइए, वहाँ पे जैन कम है तो जैन को अल्पसंख्यक बनाइए, वहाँ पे पारसी कम है तो पारसी को अल्पसंख्यक बनाइए। इसी तरह से लक्षद्वीप में अगर मुस्लिम अधिक है तो मुस्लिम को बहुसंख्यक बनाइए, हिंदू कम है तो हिंदू को अल्पसंख्यक बनाइए, जैन कम है तो जैन को अल्पसंख्यक बनाइए। तो राज्य के आधार पे आप अल्पसंख्यक की पहचान कीजिए, ना कि पूरा देश के आधार पे। और दूसरा है कि केंद्र सरकार को अल्पसंख्यक घोषित करने का मनमाना अधिकार है। केंद्र सरकार ने मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी को अल्पसंख्यक घोषित किया हुआ, लेकिन हिंदू को, यहूदी को और बहावी को नौ राज्य में ये जो है समुदाय है, ये जो धर्म के लोग हैं, हिंदू के, यहूदी हैं, बहाई हैं, ये नौ राज्य में अल्पसंख्यक हैं, राइट। इस नौ राज्य में जो है ये राज्य का नाम भी देख लेना, एक तो मिजोरम हो गया, नागालैंड हो गया, मेघालय हो गया, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप और लद्दाख भी है। तो ये टोटल नौ राज्य हैं जहाँ पे हिंदू अल्पसंख्यक हैं। हिंदू की संख्या बहुत कम है, 2.5% हिंदू लक्षद्वीप में है, बावजूद इसके हिंदू वहाँ पे बहुसंख्यक है। तो सुप्रीम कोर्ट में ये मैटर गया। अब देखो सुप्रीम कोर्ट क्या डिसाइड करता है तो वो आने वाले समय के बाद ही हमें पता चलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको जो है ये न्यूज़ क्लियर होना चाहिए कि आखिर क्या मैटर सुप्रीम कोर्ट में गया है, किस मैटर को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दिया गया है। टीएमए पाई बनाम कर्नाटका राज्यवाद 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था। देखो अनुच्छेद 370 पे फैसला अदालत को करने थे उमर अब्दुल्ला का कहना। जब से जम्मू कश्मीर में जो है उमर अब्दुल्ला को रिलीज किया गया, फारूक अब्दुल्ला को रिलीज किया गया, आ, मुफ्ती को रिलीज किया गया है, तब से जो है महबूबा मुफ्ती को रिलीज किया गया है, तब से लगातार चर्चा में आर्टिकल 370 है। तो मैं आज आपके साथ आर्टिकल 370, चूँकि आज का एडिटोरियल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, इसलिए आर्टिकल 370 पर मैं डिटेल एनालिसिस करूँगा कि आर्टिकल 370 का क्या प्रोविज़न था, क्या उसका पॉजिटिव पॉइंट था, क्या उसका निगेटिव पॉइंट था, और साथ ही साथ आर्टिकल 370 को एक वर्ष कंप्लीट होने पे क्या उपलब्धि प्राप्त होगा? तो ये तीनों ही पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। और इस तरह का डिस्कशन मैंने किया था I guess 7 या 8 अगस्त को किया था, तो एक बार फिर मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपके लिए आर्टिकल 370। देखो, ये जो अधिनियम आया, इस अधिनियम का नाम था जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019। इसके तहत दो यूटी बने थे, एक तो यूटी बना था जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख। इसकी घोषणा हो गया था 5 अगस्त को, 5 अगस्त 2019 को घोषणा हुआ और इसको लागू किया गया था 31 अक्टूबर 2019 से। 31 अक्टूबर का दिन क्यों चूज किया गया कि 31 अक्टूबर को ही सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन है, राष्ट्रीय एकता और अखंडता दिवस उस दिन मनाया जाता है, इसलिए 31 अक्टूबर से ये एक्ट लागू हुआ था पूरी तरह से, यानी विधिवत रूप से लद्दाख और जम्मू कश्मीर कब बना है, वो बना है 31 अक्टूबर से। 17 अक्टूबर 1949 को आर्टिकल 370 भारत के संविधान का हिस्सा बना और इसे अस्थायी प्रावधान के रूप में जोड़ा गया, यानी एक अस्थायी प्रावधान नहीं था, ये एक अस्थायी प्रावधान था, टेम्पोररी प्रोविजन था। इस संविधान के प्रारूप को एन गोपाल स्वामी अयंगर द्वारा प्रस्तुत किया गया था, राइट। अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर की संविधान सभा को यह सिफारिश करने का अधिकार दिया गया कि भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद राज्य में लागू होने चाहिए, यानी भारत सरकार का कौन सा आर्टिकल जो है जम्मू कश्मीर में लागू होगा, ये जम्मू कश्मीर की विधानसभा के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। अब देखो 370 1949 में ही इम्प्लीमेंट हो गया। उसके बाद आर्टिकल 35 ए, आर्टिकल 35 ए अनुच्छेद 370 का ही उपज है। जम्मू कश्मीर के संविधान की सिफारिश पे 1954 में ये राष्ट्रपति के आदेश पे लागू हुआ। क्या है आर्टिकल 35 ए? आर्टिकल 35 ए में वहाँ के जो है लैंड को बेसिकली संरक्षित करने का काम किया गया कि भारत के एक व्यक्ति जम्मू कश्मीर में जाकर ज़मीन नहीं खरीद सकता, लेकिन जम्मू कश्मीर का व्यक्ति भारत के किसी भी जगह पे आकर लैंड या ज़मीन खरीद सकता। दूसरा कि कश्मीर के अगर वे बे, कोई बेटी है, कश्मीर की कोई लड़की है, अगर वो किसी अन्य राज्य के किसी व्यक्ति से शादी करता, मान लो कश्मीर की कोई लड़की है, उन्होंने यूपी के किसी लड़के से शादी की, तो उसकी कश्मीर की नागरिकता चली जाएगी। ऐसे कंडीशन में उसे कश्मीर में फिर लैंड खरीदने का, बसने का अधिकार नहीं होगा, कश्मीर की उसकी नागरिकता चली जाएगी। तो ये दोहरा मापदंड किया गया था आर्टिकल 35 ए में।
अब देखो सरकार के द्वारा क्या क्या निर्णय लिया गया, या मैं कहूँ सांसद के द्वारा क्या क्या निर्णय लिया गया। पहला तो जम्मू कश्मीर अब आर्टिकल 370 का केवल खंड एक लागू रहेगा, शेष खंड को समाप्त किया गया। तो क्या आपसे पूछा जाए कि आर्टिकल 370 को पूरी तरह से भारत के संविधान से हटा दिया गया? तो बिल्कुल नहीं, ऐसा मत बोलना कहीं पे। आर्टिकल 370 के कुछ प्रोविज़न को भारत के संविधान से हटाया गया है और आर्टिकल 370 के खंड एक लागू रहेगा और खंड उसके जो रेस्ट खंड थे उस खंड को अप्रभावी घोषित कर दिया गया, उसको समाप्त कर दिया गया। यानी आर्टिकल 370 के वो प्रोविज़न जो जम्मू कश्मीर को विशेष राज का दर्जा देता था, विशेष विशेषाधिकार देता था, उस विशेषाधिकार को समाप्त किया गया। तो जम्मू कश्मीर के विशेषाधिकार नहीं है अब। उसके बाद एकल नागरिकता है। अब पहले क्या था, जम्मू कश्मीर का अलग नागरिकता होता था, भारत का अलग नागरिकता होता था। यानी जम्मू कश्मीर का जो नागरिक होता था उसके पास भारत का भी पासपोर्ट होता था, जम्मू कश्मीर का भी पासपोर्ट होता था। अब ऐसा नहीं होगा, अब एकल नागरिक होगा। एक राष्ट्र एक ध्वज, जम्मू कश्मीर का ध्वज अलग होता था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर का ध्वज भारत का ध्वज एक ही ध्वज होगा। 360 वित्तीय आपातकाल जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होता था, जो अब जम्मू कश्मीर में लागू होगा। दूसरे राज्य के लोग जम्मू कश्मीर में ज़मीन खरीद सकते हैं, पहले ऐसा नहीं था। जम्मू कश्मीर के विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का अब होगा। पहले क्या था कि जम्मू कश्मीर के विधानसभा का कार्यकाल छः वर्ष होता था, अब उसे पाँच वर्ष कर दिया गया। और दूसरी बात क्या है कि सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट, I RTI जैसे एक्ट, राइट टू इंफॉर्मेशन जैसे एक्ट जम्मू कश्मीर पे लागू नहीं था, अब राइट टू इंफॉर्मेशन वहाँ पे लागू होगा। मानवाधिकार अधिनियम वो भी जम्मू कश्मीर पे लागू होगा। तो ये तो क्या-क्या किया है सरकार ने, क्या-क्या किया है आ, संसद के द्वारा, ये मैंने डिस्कस किया। पॉजिटिव पॉइंट क्या है, क्या सकारात्मक पॉइंट है, वो हम डिस्कस करते हैं। तो आर्टिकल 370 हटाने का जो सबसे सकारात्मक पॉइंट है वो है कि संघ सूची का कानून राज्य में भी लागू होगा। आरटीआई जैसा एक्ट, फूड सिक्योरिटी जैसा एक्ट, पीडीएस जैसा एक्ट, ये एक्ट जिसमें खाद्य सुरक्षा दी जाती थी, जिसमें एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये के जी के दर से अनाज डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था, वो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं था, जो अब जम्मू कश्मीर में लागू होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार होगा। निश्चित तौर पे जम्मू कश्मीर में लोग ज़मीन नहीं खरीद सकते थे। अब मान लो टाटा जैसी कंपनी अगर जम्मू कश्मीर में इन्वेस्ट करेगी तो वो क्या चाहेगी, सबसे पहले चाहेगी कि वो एक ज़मीन खरीदें और वहाँ पे अपना जो है प्लांट बनाए, राइट। तो टाटा भी ज़मीन नहीं खरीद सकता था। अब लोग, अब इंडस्ट्री जम्मू कश्मीर में ज़मीन खरीद सकते हैं और ज़मीन खरीदेंगे तो निवेश बढ़ेगा, निवेश बढ़ेगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार होगा।
इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट समिट काफ़ी जो है आयोजन हो रहा है जम्मू कश्मीर के लिए। रोजगार सृजन होगा, निश्चित तौर पे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट आएगा तो रोजगार भी आएगा। वुमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि महिलाओं के लिए जो दोहरा मापदंड था आर्टिकल 35 ए में, उसको समाप्त कर दिया गया। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, वाल्मीकि समुदाय के लोग 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में एक दलित समुदाय है वाल्मीकि समुदाय, जो पंजाब के क्षेत्रों से गए थे आपको जम्मू कश्मीर, और साथ ही साथ पाकिस्तान से जो लौटने वाले शरणार्थी थे, जो मुस्लिम शरणार्थी भी थे, उसको भी नागरिकता नहीं दिया गया। अब सोच सकते हो जम्मू कश्मीर में उन्नीस सौ सत्तावन में जो व्यक्ति आया है और 1950 के दशक में जो पाकिस्तान से लौटा हुआ शरणार्थी आया है, जो मुस्लिम भी था, जो हिंदू दलित भी था, दोनों को आज तक जम्मू कश्मीर के नागरिकता नहीं मिली थी। तो इस भेदभाव कानून के बाद उसे नागरिकता दी जा रही है। अब देखो नेगेटिव पॉइंट क्या है। नेगेटिव पॉइंट ये है, 370 हटाने का क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। पहला कि कानून को पूर्ण रूप से फॉलो नहीं किया गया। हमने देखा कि किस तरह से तत्काल स्थिति में ही 370 को रिमूव करने का सारा का सारा प्रोविजन लाया गया, व्यापक स्तर पे डिस्कस नहीं किया गया संसद में। अब देखो जिस तरह से आर्टिकल 370 हटाया गया, उसी तरह से आर्टिकल 371 के तहत अन्य राज्यों को विशेष राज्य का प्रोविजन दिया गया। जैसे सिक्किम को विशेष राज्य का प्रोविजन है, नागालैंड को विशेष राज्य का प्रोविजन है, हिमाचल सॉरी मेघालय वगैरह को विशेष राज्य का प्रोविजन है। तो ये राज्य चिंतित हैं कि कहीं इसके विशेष राज्य का प्रोविजन ना समाप्त हो जाए, राइट। लोगों से व्यापक राय नहीं लिया गया। जम्मू कश्मीर की विधानसभा भंग थी जब आर्टिकल 370 को हटाया गया, तो ना तो जम्मू कश्मीर के विधानसभा का राय लिया गया, ना लोगों का जो है राय लिया गया। तो ये नेगेटिव पॉइंट इसको कह सकते हैं। अब देखो एक वर्ष का जो बदलाव हुआ, एक वर्ष होने के बाद पाँच अगस्त उन्नीस उन्नीस सॉरी दो हज़ार उन्नीस को आर्टिकल 370 विधिवत रूप से भारत के संविधान में आ, भारत की पार्लियामेंट के द्वारा रिमूव किया गया। इसी दिन एक्ट पारित हुआ था। तो एक वर्ष होने के बाद, आज एक वर्ष लगभग दो तीन महीना हो गया है, तो क्या क्या हुआ है। पहला कि वाल्मीकि समुदाय, गोरखा समुदाय और पाकिस्तान से लौटे हुए शरणार्थी को जो है समान हक मिल रहा है, इसे नागरिकता मिल रही है। 1957 से जिन व्यक्ति को नागरिकता नहीं मिला, सोचो, उसको अभी नागरिकता मिल रही है 2019-20 में।
महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिल रहा है, सत्ता का विकेंद्रीकरण मजबूत हो रहा है। तेरह वर्ष के बाद शहरी स्थानीय निकाय जो है चुनाव संपन्न किया जा रहा है, यानी जो हमारी लोअर लोकल गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट को मजबूती प्रदान किया जा रहा है। तेरह वर्ष के बाद जो है शहरी स्थानीय निकाय का चुनाव संपन्न हुआ है। एक हज़ार मेगावाट के पाकल दुल चिनाव नदी पे है और 624 वाट की किरू परियोजना जो चिनाव नदी पे है, जिसे हम कहते हैं रन फॉर रिवर परियोजना। तो किरू परियोजना नाम याद रख लेना और पाकल दुल परियोजना, देखो पाकल दुल परियोजना चिनाव नदी पे है, एक हज़ार मेगावाट की है, और किरू परियोजना 624 मेगावाट की है जो चिनाव नदी पे है, इसको शुरू किया जा रहा है। फरवरी 2020 से पूरे लद्दाख में 24 घंटे बिजली रह रहे हैं। पर्यटन की व्यवस्था साल भर में चल रही है, खास करके लद्दाख के क्षेत्रों में पर्यटन बढ़ रहा है। सोवा रिग्पा लद्दाख की स्थानीय चिकित्सा पद्धति के लिए रिसर्च संस्थान डेवलप किया गया है पिछले एक वर्ष में। सोवा रिग्पा चिकित्सा पद्धति काफ़ी फेमस पद्धति है, इसके बारे में कभी नेट पे सर्च करना आप। मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज खुल रहे हैं। सात सौ छियासी ने एमएसएमई को मंजूरी मिली है, तो नए जो एमएसएमई है सात सौ छियासी लगभग एमएसएमई को मंजूरी मिला है। लद्दाख में विंटर टूरिज्म और विंटर खेल को बढ़ावा दिया जा रहा है और कनेक्टिविटी की समस्या दूर कर रही है। कई सारे पुल जो है उसका निर्माण हो रहा है लद्दाख और जम्मू कश्मीर के क्षेत्रों में। तो ये सारे के सारे काम हुए हैं पिछले एक वर्ष में जब से आर्टिकल 370 को एबॉलिश किया गया। तो कोशिश किया है मैंने कॉन्क्रीट डिस्कस करने का आर्टिकल 370 का क्या पॉजिटिव पॉइंट है, आर्टिकल 370 का नेगेटिव पॉइंट क्या है, आर्टिकल 370 को रिमूव करने का जो प्रोविज़न था वो प्रोविज़न क्या था, पिछले एक वर्ष में जब से सरकार ने आर्टिकल 370 को रिमूव किया है तो क्या-क्या सकारात्मक काम हुए हैं जम्मू कश्मीर के क्षेत्रों में। ओके, आज का मुद्दा दिया हुआ मंडे को प्रत्येक दिन मुद्दा देता है, देख सकते हैं। देखो ये जो एडिटोरियल लिखे हैं ये हृदय नारायण दीक्षित लिखे हैं। ये कौन है पहले देख लो, उत्तर प्रदेश के विधानसभा के अध्यक्ष, राइट। तो ऐसा नहीं कि एडिटोरियल के जो राइटर है उसका नाम याद करना आपको ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको देखना चाहिए कि कौन व्यक्ति लिखा है। मान लो अगर इस तरह का न्यूज़ अगर है तो अगर आप मान लो भाजपा का कोई व्यक्ति लिखा होगा तो क्या होगा, सरकार की हमेशा बड़ाई करेगा। अब कांग्रेस का कोई व्यक्ति लिखा है, जैसे मान लो बजट का समय आता है, कितना भी अच्छा से अच्छा बजट मान लो, और वो बजट अगर बीजेपी के द्वारा प्रस्तुत किया गया है, कितना अच्छा से भी अच्छा बजट है, तो बीजेपी आएगा तो उसको कहेगा कि बहुत शानदार बजट है, देश के इतिहास में इससे बढ़िया बजट प्रस्तुत आज तक किया ही नहीं गया, राइट। अब कितना अच्छा से अच्छा बजट है, अब कांग्रेस क्या कहेगा कि देश के इतिहास में इससे घटिया बजट या इससे खराब बजट आज तक आया ही नहीं है। अब देखो कितना खराब से खराब बजट भी रहेगा तो भी बीजेपी का अगर बजट है, मान लो बीजेपी सरकार ने प्रस्तुत किया, खराब से खराब घटिया से घटिया बजट है, बीजेपी सरकार का कोई प्रवक्ता आएगा कहेगा इतिहास में इससे बढ़िया बजट प्रस्तुत ही नहीं किया। और कितना खराब से खराब बजट हो, कांग्रेस वही बोलेगा कि इतिहास में इससे घटिया बजट कभी प्रस्तुत ही नहीं किया। तो होता क्या है कि जो प्रवक्ता होता है या उस संस्था से जुड़े हुए सदस्य होते हैं वो उसकी बुराई बड़ाई ही करते हैं। सरकार की बड़ाई करेंगे सरकार से जुड़े हुए हैं तो, और विपक्ष में है तो सरकार की बुराई करेंगे कुछ भी परिस्थिति हो। तो as a aspirant, right, as a कह सकते हो रिसर्चर, एज अ पढ़ाई करने वाले छात्र, आपको दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाने की ज़रूरत है, ना तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और ना बहुत ज़्यादा निगेटिव। कुछ पॉजिटिव पॉइंट जानो। इसका मतलब क्या होता है, एडिटोरियल का सबसे अच्छा फ़ायदा होता है कि कुछ पॉजिटिव पॉइंट, चार से पाँच पॉइंट जो है पॉजिटिव पॉइंट आप ले लो, चूज कर लो, चार से पाँच निगेटिव पॉइंट आप चूज कर लो, उसके बाद एक कंक्लूजन अपना ड्रॉ कर लो, हो गया आपका एडिटोरियल वहीं पर समाप्त हो जाता है। उसके बाद आप किसी भी आंसर को अच्छे से लिख सकते हैं। तो इसलिए राइटर का नाम जानना चाहिए। मान लो अगर कोई राइटर है जो इकोनॉमिस्ट है, जैसे अमर्त्य सेन का मान लो कभी कोई एडिटोरियल आएगा तो उसके बारे में निश्चित तौर पर पढ़ना। उसके बाद भरत झुनझुनवाला का कभी कोई एडिटोरियल आएगा तो उसके बारे में जानना ही चाहिए आपको, राइट। इस तरह से मान लो कभी प्राइम मिनिस्टर का अगर कोई एडिटोरियल आता है, कभी होम मिनिस्टर का कोई एडिटोरियल आता है, इस तरह से कभी मान लो वित्त मंत्री का कोई एडिटोरियल आता है, तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं पूरे देश के प्राइम मिनिस्टर होते हैं और कॉन्क्रीट अपना जो है वो वक्तव्य रखने का काम करते हैं उसमें। तो इसको एक बार आप इस तौर पे देख सकते हैं इस एडिटोरियल को कि पाकिस्तान में किस तरह से हिंदुओं को उत्पीड़ित किया जा रहा है, पाकिस्तान में किस तरह से सिखों का उत्पीड़न किया जा रहा है, पाकिस्तान में किस तरह से मानवाधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है। आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन आपको जानकारी अगर आपको प्राप्त करना है तो आपको पढ़ना चाहिए आपके पड़ोसी देश में क्या होता है। ऐसा कहा जाता है कि मित्र से अधिक शत्रु के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। तो भारत का जो शत्रु है पाकिस्तान है, चीन है, तो हमें जितना अमेरिका के बारे में जानकारी होना चाहिए, हमें जितना जापान के बारे में जानकारी होना चाहिए, उससे अधिक जानकारी हमें पाकिस्तान के बारे में होना चाहिए। तो उस दृष्टिकोण से आप एक बार पढ़ सकते हैं। शिक्षा में भारतीय मूल्यों का समावेश बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, यहाँ पे कुछ पॉइंट दिया हुआ, उसको हम डिस्कस करेंगे कि उचित नहीं होगी बांग्लादेश से भारत की तुलना।
देखो, भारत और बांग्लादेश के पर कैपिटा इनकम की तुलना किया गया। आईएमएफ ने कहा है कि बांग्लादेश की पर कैपिटा इनकम 1888 डॉलर रहेगी 2020 में और भारत की पर कैपिटा इनकम 1870 डॉलर रहेगी। पर कैपिटा इनकम क्या होता है कि भारत का जो मान लो जो भी जीडीपी है, मान लो भारत का जीडीपी जो भी है, मान लो एक्स भारत की जीडीपी है, उसके बाद जो भारत की जनसंख्या है, टोटल भारत की जनसंख्या लगभग 135 करोड़ हो गया, तो इसको डिवाइड करने के बाद कितना आएगा, 1877 डॉलर आएगा। बांग्लादेश की टोटल जीडीपी मान लो वाई है और बांग्लादेश की टोटल जनसंख्या लगभग 16 करोड़ है, तो 16 करोड़ से डिवाइड करने के बाद जो आएगा वो 1888 डॉलर आएगा। तो किसी भी देश की टोटल जीडीपी अपन टोटल जनसंख्या को कहा जाता है पर कैपिटा जीडीपी। अब देखो, भारत की अर्थव्यवस्था बांग्लादेश से लगभग 10 गुना है, ये बात सही है। बावजूद इसके पर कैपिटा इनकम बांग्लादेश का क्यों ज़्यादा हो रहा है इस बार? उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि बांग्लादेश की जनसंख्या बहुत कम है, 16 करोड़ है और भारत की जनसंख्या 132 करोड़ के आसपास है। दूसरा और इम्पोर्टेंट फैक्ट कि आईएमएफ ने जहां भारत का ग्रोथ रेट निगेटिव दिखाया है दो हज़ार, सॉरी, इक्कीस बाईस के लिए, सॉरी, बीस इक्कीस के लिए, सॉरी, बीस इक्कीस के लिए जहां ग्रोथ रेट निगेटिव दिखाया है, लगभग माइनस दस परसेंट के आसपास बोला है, वहीं बांग्लादेश का ग्रोथ रेट पॉजिटिव होगा 3.4% होगा। और वहीं दूसरे वर्ष, पिछले वर्ष 2020-21 लिखा गया है, इसको काट करके आप 2019-20 लिख लेना, तो 19-20 में जो है भारत की ग्रोथ रेट 5% थी, वहीं बांग्लादेश की ग्रोथ रेट 8% थी। पिछले वर्ष जब कोविड नहीं आया था उस समय में भी भारत की अर्थव्यवस्था काफ़ी ख़राब दौर से गुजर रही थी। पिछले वर्ष भी हमने डिस्कस किया था कि क्यों भारत की अर्थव्यवस्था 2019 के आसपास भी ख़राब दौर से गुजर रही है और कोविड आने के बाद अर्थव्यवस्था को और अधिक नुकसान पहुंचा। तो पिछले वर्ष भी भारत की ग्रोथ रेट कम थी, घट करके 5% हो गया, और उस साल भी बांग्लादेश की ग्रोथ रेट 8% थी, बढ़ गई थी। अब देखो बांग्लादेश ने प्रयास क्या क्या किया। पहला प्रयास बांग्लादेश ने किया है कि माइक्रो फाइनेंसिंग कार्यक्रम को दीर्घकालीन देखा जा सकता है, राइट। माइक्रो फाइनेंसिंग कार्यक्रम को दीर्घकालीन के लिए बांग्लादेश ने इम्प्लांट किया, इम्प्लीमेंट किया। माइक्रो फाइनेंसिंग क्या होता है? माइक्रो फाइनेंसिंग होता है कि छोटे छोटे लोन दिया जाए, सेल्फ हेल्प ग्रुप को लोन दीजिए आप, जो महिलाएं हैं उसको लोन दीजिए। महिलाओं को आप एक काम करें कि पाँच पाँच हज़ार रुपये ही लोन दें। अब वो लोग क्या करेगी, पाँच हज़ार रुपये में लेकर के सिलाई मशीन खरीद लेगी और कपड़ा सीने का काम करेगी। तो इस तरह से छोटा छोटा जो है माइक्रो फाइनेंस अगर आप कीजिएगा तो वो छोटे छोटे लेवल पे अधिक रोजगार क्रिएट करने का काम करती हैं, जो आपके राज्य के या आपके देश के डेवलपमेंट में सहयोगी हो सकती हैं।
एक क्वेश्चन बीपीएससी ने पूछा था, मुझे याद है कि माइक्रो फाइनेंसिंग कार्यक्रम के जन्मदाता किसको कहा जाता है। तो याद रख लेना, इसका नाम बांग्लादेश के ही है ये, मोहम्मद यूसुफ, जिसे 2006 में माइक्रो फाइनेंसिंग कार्यक्रम या ग्रामीण बैंक में योगदान देने के लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया। तो माइक्रो फाइनेंसिंग का जन्मदाता मोहम्मद यूनुस को ही कहा जाता है, जो बांग्लादेश के थे। 2006 में इसे नोबेल प्राइज़ मिला था। कपड़ा उद्योग और जूट उद्योग में बांग्लादेश अच्छा काम कर रहा है और आबादी पे नियंत्रण किया है बांग्लादेश ने। यही कारण है कि बांग्लादेश अभी ग्रो कर रहा है। पर कैपिटा इनकम भले ही बांग्लादेश के भारत से अधिक हो, लेकिन वास्तविक इनकम भारत की बांग्लादेश से कहीं ज़्यादा अधिक है। भारत की जीडीपी बांग्लादेश से लगभग दस गुनी अधिक है। अब देखो, एक यहाँ पे एक डाटा दिया हुआ जो मैंने रिसर्च नहीं किया, आप लोग करना तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कपड़ा उद्योग में बांग्लादेश चीन के बाद दूसरे नंबर पे है। वहाँ कपड़ों का निर्यात सालाना 15 से 17 फीसदी के दर से है। 2018 की तुलना में कपड़ों का निर्यात 36.7 डॉलर पहुँच गया। तो क्या कपड़ा उद्योग में, जहाँ तक मुझे जानकारी है कि कपड़ा उद्योग में चीन के बाद भारत का स्थान आता है, और यहाँ पे इस एडिटोरियल में दिया हुआ है कि कपड़ा उद्योग में चीन के बाद दूसरे नंबर पे बांग्लादेश का स्थान है। तो मुझे सर्च करके आप लोग नेट पे सर्च करना और नेट पे सर्च करके मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। मैं खुद इस पर रिसर्च करूँगा और कमेंट करके या तो मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूँगा या टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल दूँगा कि कपड़ा उद्योग में अभी विश्व का क्या स्थिति है। देखो, कोविड के बाद आईबीसी में बदलाव की तैयारी में केंद्र सरकार, तो आईबीसी क्या है थोड़ा सा जानकारी मैं जरूर दे देता हूँ। Insolvency and bankruptcy code, IBC, insolvency and bankruptcy code क्या होता है? इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, कोई कंपनी है मान लो, वो कर्ज नहीं चुका पाती है तो आईबीसी के तहत उस कंपनी को दिवालिया घोषित कर दिया जाता है, राइट। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी के तहत उस कंपनी को दिवालिया घोषित किया जाए। मान लो बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, रिलायंस है, अगर अपने एम्प्लॉय को वो पैसा नहीं दे पाएगा, अपने इन्वेस्टर को लोन नहीं चुका पाएगा, तो उसे इंसॉल्वेंट घोषित कर दिया जाएगा, यानी दिवालिया घोषित कर दिया जाएगा। इसके लिए एनसीएलटी की विशेष टीम से बात करती है और कंपनी के मैनेजमेंट को राजी होने पर कंपनी को दिवालिया घोषित किया जाता है। उसके बाद क्या करता है, एनसीएलटी यानी national company law tribunal IP की नियुक्ति करता है। आईपी क्या होता है? आईपी होता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल।
दिवालिया घोषित कर दिया। दिवालिया घोषित होने के बाद एनसीएलटी ने आईपी की नियुक्ति किया। आईपी क्या करती है कि दो काम करती है। पहला तो आईपी जो है शेयर होल्डर है, शेयर होल्डर के पास जाती है, मेजर शेयर होल्डर को बुलाती है, उससे मीटिंग करती है, उसको कहती है कि आपको क्या लगता है, क्या आप लोग मिलके इस कंपनी को रन करना चाहेंगे, तो ठीक है, अगर आप लोगों को जो पैसा आपने लगाया है सिर्फ पैसा वापस चाहिए तो आप हमें बताइए। कंपनी जो शेयर होल्डर है वो 50% से अधिक शेयर होल्डर मान लो ये कहती है कि नहीं मुझे पैसा रिटर्न करना है, तो ऐसे कंडीशन में कंपनी जो है आईबी क्या करेगी, आईपी उस कंपनी को जो है बेचने का काम कर देगी। लेकिन 50% से कम लोगों ने बोला, मान लो 50% से अधिक लोगों ने बोला है कि नहीं हम लोग मिलकर ही कंपनी चला लेंगे, हम जितने शेयर होल्डर हैं, तो आईपी वहाँ पे कुछ नहीं करेगी, उस शेयर होल्डर के हवाले कंपनी कर देगी। लेकिन आईपी ने कहा है कि नहीं हमें पैसा चाहिए, सॉरी शेयर होल्डर ने कहा कि हमें पैसा चाहिए, तो उस समय में क्या करेगा आईपी, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल उस समय में क्या करेगा कि कंपनी को बेचने का प्रोसेस शुरू कर देगा और किसी थर्ड पार्टी को कंपनी बेचेगा। यानी मान लो जो कंपनी है जिस व्यक्ति का, उसके फैमिली को वो कंपनी नहीं बेच सकता, या जो शेयर होल्डर है उसको नहीं बेचेगा, किसी थर्ड पार्टी को वो कंपनी बेचेगा। और बेचने के बाद जो है जिस शेयर होल्डर ने जितना पैसा इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग जो है उसको पैसा रिटर्न कर देगा। तो ये काम करता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। और साथ ही साथ बैंक वगैरह का जो कर्ज है उसको लौटाने का काम करेगी। आईबीसी आधारित, बाजार आधारित और समय सीमा के तहत इंसॉल्वेंसी समाधान की प्रक्रिया करता है, यानी एक लिमिट टाइम के तहत इंसॉल्वेंसी करता है। एक लिमिट टाइम के तहत जो है ये सारा का सारा प्रोविज़न जो करना होता है, कंपनी को बेचना है तो बेचना है, या कंपनी को शेयर होल्डर के हवाले करना है तो वो करना है, तो एक लिमिट टाइम के तहत करता है। अगर मान लो शेयर होल्डर जो है वो कंपनी अगर चलाएगा तो ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में शेयर होल्डर को जो है बैंक का जो लोन है वो शेयर होल्डर को देना होगा। कंपनी का जो भी लॉस है उस लॉस की भुगतानी उस शेयर होल्डर को मिलकर करना होता है। अब देखो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल और national company national company law tribunal और national company law appellate tribunal क्या है, तो इन दोनों की स्थापना जो है 1 जून 2016 को कंपनी एक्ट के तहत किया गया। राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण और राष्ट्रीय कंपनी अपीली, अपीलीय प्राधिकरण का गठन किया गया कंपनी एक्ट 2013 की धारा 402 के तहत। बस ये याद रख लेना, कंपनी 2013 के तहत एनसीएलटी और एनसीएएलटी का गठन किया गया। अगर मान लो कोई व्यक्ति कोई डिस्प्यूट जाता है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में और इस डिस्प्यूट का समाधान नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल नहीं कर पाती है, तब ये मैटर जाएगा एनसीएएलटी में, राइट।
आईबीसी के तहत कर्ज वसूली करती है और आई एनसीएलटी के आदेश पे इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल की नियुक्ति की जाती है। देखो बेसिक मैंने डिस्कस किया, कभी अगर होगा तो इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, चूँकि ये लगातार चर्चा में रह रहा है। नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल क्या है, national company law appellate tribunal क्या है, और साथ ही साथ इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 क्या है, ये लगातार चर्चा में है। कोशिश करूंगा एक अलग से वीडियो बना करके डिटेल से एनालिसिस करने का, लेकिन जो बेसिक इन्फॉर्मेशन मैंने दिया वो आपको जानकारी होना चाहिए। दुनिया का एजेंडा तय कर सकता है भारत। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के संस्थापक एवं चेयरमैन क्लॉस श्वाब ने कहा है कि कोविड महामारी के लिए तत्परता दिखाई जाने के लिए या भारत ने जिस तरह से तत्परता दिखाई है, भारत में इतनी संभावनाएं हैं कि दुनिया का एजेंडा वो तय कर सकता है। अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग होती है प्रत्येक जनवरी में मीटिंग होती है प्रत्येक ईयर, दावोस में होती है, स्विट्जरलैंड में होती है, तो आपको थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में। साथ ही साथ बहुत सारा रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है जारी करता है, लगभग 8 से 9 महत्वपूर्ण रिपोर्ट जारी करता है। उस रिपोर्ट का नाम नेट पे जाकर के सर्च कर लेना, world economic forum important report, उसको जाकर के लिख लेना आप। भारतवंशी राम कलावन सेशल्स के राष्ट्रपति, इवन बिहार के रहे हैं ये, राइट। तो सेशल्स के नए राष्ट्रपति बने हैं, क्या नाम है इसका, भारतवंशी हैं बेवेल राम कलावन, नाम याद रख लेना। सेशल का लोकेशन देख लेना, सेशल्स काफ़ी महत्वपूर्ण लोकेशन पे है। भारत के साथ सेशल्स का जो एक्सरसाइज होता है उसे लामित्या कहा जाता है, राइट। और सेशल्स का कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो सेशल्स के बारे में कभी हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन जानकारी होना चाहिए आपको। देखो वायु प्रदूषण पे कम करेगी वी आर एफ बैटरी, तो जनरेटर का जो है बेसिकली स्थान ले सकती है ये बैटरी, इसी को लेकर के शोध किया जा रहा है। बाकी डिटेल में पढ़ लेना। चलो आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please do like share and subscribe. Thank you.